तो हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? तो MD Classes के पोर्टल पे मैं महेश चंद्रा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। और स्टूडेंट्स आज हम लोग लेकर आए हैं टॉप 60 क्वेश्चन ऑन इलेक्ट्रीशियन। तो आज ये जो 60 क्वेश्चन मैं बताने जा रहा हूं और डिस्कस करने जा रहा हूं, ये अपने पूरे अनुभव से मैंने बिल्कुल पूरे इलेक्ट्रीशियन इंजीनियरिंग में निचोड़ के निकाला है कि ये वो 60 महत्वपूर्ण प्रश्न है जिनकी आने की संभावना हर एग्जाम में बिल्कुल बहुत ज़्यादा होती है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सिर्फ यही आएंगे, लेकिन ये प्रबल दावेदार होते हैं। ये हर एक क्वेश्चन बिल्कुल नगीने की तरीके से है, ठीक है। तो आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा जब भी कभी कोई एग्जाम देने जा रहे हैं, ठीक है, तो इन क्वेश्चंस को ज़रूर एक बार देख कर जाइएगा। 100% मैं कह सकता हूं इन 60 क्वेश्चन में से हर एग्जाम में बिल्कुल आपको कम से कम 10 से 20 क्वेश्चन जरूर मिलेगा, और नहीं मिल रहा तो उस पर बेस्ड पैटर्न पे कोई दूसरा क्वेश्चन मिल जाएगा, बिल्कुल ये फिक्स है। तो चलिए भाई स्टार्ट करते हैं। तो गुड इवनिंग टू एवरीवन, एक बार फिर से जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं रेलवे में एएलपी और अदर टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए, उन सभी लोगों के लिए भी ये महत्वपूर्ण है। और साथ ही मेरे प्यारे बच्चों उनके लिए भी जो ऑलरेडी रेलवे की गद्दी पे बैठे हुए हैं और उनको 2 साल हो गया है, और अब ये रेलवे की जो इंटरनल वैकेंसीज आई हैं प्रमोशन के लिए, GDCE की जो इंटरनल वैकेंसीज के लिए प्रमोशन के लिए आई हुई हैं, उन बच्चों के लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो चलिए जल्दी से आप, आप सभी लोगों को एक बार नमस्कार, और आप लोगों का प्यार देखकर बहुत ही अच्छा लगता है कि आप अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट से, देश के अलग-अलग स्टेट से आप सभी लोग आते हैं और एक ही बार में इतने सारे बच्चे जुड़ जाते हैं। तो एक बार मैं सभी से ये जानना जरूर चाहूँगा स्टूडेंट्स कि आप लोग किस-किस डिस्ट्रिक्ट से या किस-किस स्टेट से है, प्लीज़ ये ज़रूर कमेंट में मेंशन करिएगा। चलिए, और ये भी आप लोगों को पता ही होगा भाई कि MD Classes की मंच पर गदर रिलीज होने वाली है, तो जल्दी आप लोग भूलिएगा नहीं भाई, गदर से ज़रूर जुड़े रहिएगा। 5 अगस्त रात 9 बजे आ रहा है गदर, और गदर क्या मचाएगा ये सभी लोग जानते हैं। तो बहुत सारे बच्चों के दिमाग में चल रहा होगा सर ये गदर है क्या, गदर होने क्या वाला है, तो ये सब हम लोग देखेंगे बहुत ही जल्दी। तो चलिए स्टूडेंट्स करते हैं टेस्ट के पहले क्वेश्चन का स्टार्ट। देखिए आपसे एग्जाम में ये जरूर, और क्वेश्चन को सिर्फ मैं क्वेश्चन नहीं डिस्कस करने वाला हूं, क्वेश्चन के साथ साथ आगे पीछे का हर चीज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। भाई मध्य प्रदेश, सिंगरौली, औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट से, भाई प्रतापगढ़ बिहार, झारखंड बिहार, राजस्थान से, ओके, अलवर से बहुत सारे बच्चे, अलग-अलग बक्सर से, भाई मैंने ये देखा जम्मू कश्मीर से लेकर के कन्याकुमारी तक, ठीक है, और भाई राजस्थान से लेकर के हमारा नॉर्थन यानी कि असम तक सभी बच्चे बिल्कुल MD Classes को बहुत ही ज़्यादा प्यार देते हैं। तो चलिए जल्दी जल्दी आपको क्वेश्चन का आंसर भी देते जाना है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 1 क्या है, ट्रांसफार्मर कोर को लेमिनेट क्यों किया जाता है? तो भैया ट्रांसफार्मर कोर को लेमिनेट क्यों किया जाता है बच्चों, जल्दी से देखिए।
देखिए ट्रांसफार्मर कोर को लेमिनेट क्यों किया जाता है, तो ट्रांसफार्मर का कोर क्या होता है और लेमिनेट क्यों करते हैं, तो काफी सारे बच्चों ने आंसर दे दिया है C, to reduce eddy current loss. तो reduce the loss due to eddy current, यानी कि एडी करंट की हानि को कम करने के लिए। बिल्कुल सही आंसर है, लेकिन उसके साथ साथ मैं ये भी बता देता हूं, ये लेमिनेशन, ये वर्ड होता क्या है, लेमिनेट, ये भाई लेमिनेट वर्ड क्या है, ये लेमिनेशन होता क्या है, और ये एडी करंट लॉस भी क्या है, ये भी डिस्कस कर ही लेते हैं यहाँ पे। तो भाई जल्दी से देखिए, ये है ट्रांसफार्मर का कोर, ये ट्रांसफार्मर का क्या है भाई, कोर है, और ट्रांसफार्मर के कोर के ऊपर हम कर देते हैं वाइंडिंग। ये देखिए, रुकिए भाई जल्दी से एक अच्छा सा डायग्राम बना देते हैं। ये देखिए, ये बन गया आपका ट्रांसफार्मर का कोर, और ये ले लेते हैं हम इसके ऊपर वाइंडिंग। ये देखिए, ये हो गई वाइंडिंग, और ये इधर भी हो गई वाइंडिंग। ये देखिए, तो हमेशा ये जो वाइंडिंग मैंने ली है, हम हमेशा चाहते हैं जो करंट फ्लो हो, जो करंट फ्लो हो वो कहाँ फ्लो हो, वो फ्लो हो सिर्फ कंडक्टर में। यानी कि हम चाहते हैं जो हमारी बच्चों करंट फ्लो हो ना, वो सिर्फ कहाँ फ्लो हो, वो यहाँ फ्लो हो। देखिए वो यहाँ फ्लो हो, हम चाहते हैं यहाँ करंट फ्लो हो। कहाँ फ्लो हो, ये जो ब्लू कलर में देख रहे हैं, हम चाहते हैं सिर्फ यहाँ पे करंट फ्लो हो, इन जगह, इन जगह, इन जगह हमारी वाइंडिंग्स पे करंट फ्लो हो। हम चाहते हैं हमारी वाइंडिंग्स में करंट फ्लो। लेकिन होता क्या है, कभी-कभी इस वाइंडिंग में करंट ना फ्लो होकर के करंट कहाँ फ्लो होने लगती है, इस कोर में फ्लो होने लगती है। देखिए इस कोर में आप पीछे देख रहे हैं, इस कोर में करंट फ्लो होने लगती है। और जैसे ही करंट अगर कोर में फ्लो होगी तो भाई हमने कोर को नहीं बनाया है कि कोर में उसमें करंट फ्लो, हम चाहते हैं कोर में फ्लक्स फ्लो हो। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, ये जो कोर है इस कोर में करंट फ्लो होने लगती है, और जब कोर में करंट फ्लो होगी तो कोर होगा गर्म, क्योंकि आपको पता है करंट कहीं भी फ्लो होती है तो आई स्क्वायर आर लॉस होता है, और इसी लॉस को हम कहते हैं एडी करंट लॉस। यानी कि कोर में, ट्रांसफार्मर के कोर में जब बहने लगती है धारा, तो इस वजह से वहां पर होता है आई स्क्वायर आर लॉस, जिसको हम कहते हैं एडी करंट लॉस। और इस लॉस से बचने के लिए ही हम अपने कोर को क्या करते हैं, लेमिनेट करते हैं। तो भूलिएगा नहीं भाई, जल्दी से, ठीक है, कभी भी भूलिएगा नहीं कि अगर पूछ लिया जाए कोर को लेमिनेट क्यों करते हैं, तो भाई आंसर क्या है इसका, प्यारे बच्चों, क्या आंसर है, तो रिड्यूस एडी करंट लॉस। ये जरूर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। ट्रांसफार्मर में नियत हानियां होती हैं। भाई ट्रांसफार्मर में नियत हानियां, जल्दी से कमेंट करके बताइए भाई, जल्दी से कमेंट करिए भाई, देर नहीं करिएगा।
D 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 D. Santosh ji भाई, संतोष जी गलत कैसे कर दिया भाई? कॉपर लॉस नहीं, कॉपर लॉस नहीं। चलिए देख लेते हैं। ट्रांसफार्मर लॉसेस, फिक्स्ड लॉसेस की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? Fixed losses. सबसे पहले तो हम देख लेते हैं लॉसेस क्या होता है ट्रांसफार्मर में। तो बच्चों जो लॉसेस होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक होता है कॉपर लॉस और एक होता है आयरन लॉस। ठीक है, हिंदी में भी लिख देते हैं जल्दी से भाई। आयरन लॉस को कहते हैं लो हानिया, लो हानि, और कॉपर लॉस को कहते हैं ताम्र हानि, करेक्ट। अब लो हानि के अंदर दो हानियां होती हैं, एक होती है एडी करंट और दूसरी होती है हिस्टेरिसिस लॉस। और ये जो लॉस होते हैं ये फिक्स्ड होते हैं, फिक्स्ड। आयरन लॉस फिक्स होता है और ये लॉस हमेशा बदलते रहते हैं, ये चेंज होते रहते हैं, ये लॉस बढ़ते और घटते रहते हैं, लेकिन ये लॉस फिक्स होता है। तो भाई सिर्फ हिस्टेरिसिस लॉस या सिर्फ एडी करंट लॉस नहीं, बल्कि बोथ। आंसर क्या होगा? बोथ, बोथ, करेक्ट। काफी बच्चों ने सही आंसर दिया है। तो देखिए आज की जो क्वेश्चन है, मैं पीडीएफ आपको मिल जाएगी, क्वेश्चन को कभी भूलिएगा नहीं। और मैं कोशिश करूंगा अगले संडे फिर से टॉप 60 या टॉप 100 क्वेश्चन लेकर आऊँ आप सभी लोगों के एग्जाम में, ताकि इन क्वेश्चन को आप कभी भी छोड़ कर मत जाइए गलती से। चलिए क्वेश्चन 3, जब लोहे को 6 और तांबे को 6 बराबर होता है तो ट्रांसफार्मर की दक्षता होती है। यानी कि जब आयरन लॉस और कॉपर लॉस इक्वल होते हैं तो उस टाइम पर ट्रांसफार्मर की एफिशिएंसी कितनी होती है। तो ये बहुत ही, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। क्या आंसर होगा जल्दी से, जब भी क्वेश्चन का आंसर करिए, जब भी क्वेश्चन का आंसर करिए तो आपसे मेरी एक गुजारिश है, रिक्वेस्ट है, क्वेश्चन नंबर करके आंसर करिए कि सर 3 का डी है, 3 का 4 है, 3 का सी है, 3 का ए है, ऐसे करके आंसर करिए। चलिए आपको बता देते हैं, ट्रांसफार्मर की एफिशिएंसी मैक्सिमम तभी होती है, यानी कि एफिशिएंसी अगर ट्रांसफार्मर की मैक्सिमम है, एफिशिएंसी क्या है मैक्सिमम, यानी कि दक्षता, ट्रांसफार्मर की दक्षता क्या है उच्चतम है। तो ट्रांसफार्मर की दक्षता उच्चतम तभी होती है जब कॉपर लॉस, जब कॉपर लॉस बराबर होते हैं किसके, आयरन लॉस के।
उस टाइम पर ही ट्रांसफार्मर की एफिशिएंसी मैक्सिमम होती है, करेक्ट। तो आपसे पूछा जाए when the iron loss and copper loss are equal the transformer efficiency will be zero, half. देखिए यहाँ पे तो इन्होंने अजीब से ऑप्शन दे दिए, पूर्ण, कंप्लीट। देखो यहाँ पे हमें लिखना चाहिए मैक्सिमम, ठीक है, पूर्ण की जगह मैक्सिमम होना चाहिए, ठीक है, पूर्ण की जगह उच्चतम कर लीजिए, उच्चतम, ठीक है, मैक्सिमम होती है। ट्रांसफार्मर शॉर्ट सर्किट टेस्ट का मुख्य उद्देश्य क्या है? देखिए ट्रांसफार्मर में दो टेस्ट होते हैं, ट्रांसफार्मर में बाबू दो टेस्ट होते हैं, टेस्ट परीक्षण। ये ट्रांसफार्मर के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, हर सब्जेक्ट का ये देखिए, ये जो साठ क्वेश्चन मैं लेके आया हूँ ना, इन साठ क्वेश्चन में हर सब्जेक्ट्स के मैं महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को मैंने चुना है। तो पहले आ गया ट्रांसफार्मर। तो ट्रांसफार्मर के अंदर दो टेस्ट होते हैं, एक होता है ओसी टेस्ट और एक होता है एससी टेस्ट। ओसी टेस्ट को कहते हैं हम ओपन, ओपन, ओपन सर्किट, यानी कि सर्किट परीक्षण, और इसको कहते हैं लघु परिपथ परीक्षण, लघु परिपथ परीक्षण। देखिए दो टेस्ट होते हैं, एक होता है ओसी टेस्ट, एक होता है एससी टेस्ट। तो भाई ओसी टेस्ट के द्वारा हम क्या निकालते हैं? ट्रांसफार्मर शॉर्ट सर्किट टेस्ट का मुख्य उद्देश्य क्या है निर्धारित करना है। भाई ट्रांसफार्मर में जब हम शॉर्ट सर्किट टेस्ट करते हैं, यानी कि लघु परिपथ टेस्ट करते हैं, तो लघु परिपथ टेस्ट के द्वारा हम निकालते हैं कॉपर लॉस को, और ओपन सर्किट टेस्ट के द्वारा हम निकालते हैं आयरन लॉस को। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा भाई बी, कॉपर। ये हास लिख गया है भाई, ये लॉस है, ठीक है, स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, करेक्ट। नाउ चलिए, काफी बच्चों को ऑलरेडी भी पता था। देखिए ए, ए हिस्टेरिसिस और कॉपर लॉस दोनों नहीं निकालते हैं। ओपन सर्किट ओसी टेस्ट होगा तो आयरन लॉस निकालेंगे, एससी टेस्ट होगा तो भाई हम कॉपर लॉस निकालेंगे। याद कैसे रखना, देखिए याद ऐसे दिमाग में रखिए, ओपन और शॉर्ट। ओपन का मतलब क्या होता है? ओपन, ओपन मतलब खुला। खुले में क्या रखेंगे? तांबा रखेंगे कि लोहा रखेंगे? भाई हमारे पास तांबा भी है, हमारे पास लोहा भी है, और आप जानते हैं तांबा बड़ा कीमती होता है, तो तांबे की शॉर्टेज होती है, शॉर्ट सर्किट। शॉर्ट सर्किट मतलब तांबे की शॉर्टेज, शॉर्टेज यानी कि शॉर्ट सर्किट की बात करें तो तांबा यानी कि copper test, copper loss. Open circuit test की बात करें, खुले में क्या रख सकते हैं? लोहा रख सकते हैं, तो ओपन सर्किट टेस्ट के द्वारा आयरन लॉस निकाला जाता है। करेक्ट।
देखिए पूछ ही लिया, ट्रांसफार्मर में लोह, ट्रांसफार्मर में लोह या आयरन लॉस ज्ञात करने के लिए क्या टेस्ट किया जाता है? भाई लोहा, लोहा खुले में रखते हैं, यानी कि खुला परिपथ, ओपन सर्किट। कौन सा टेस्ट करते हैं? ओपन सर्किट टेस्ट करते हैं। क्लियर? ये याद करने का बहुत ही बढ़िया तरीका है। चलिए ये ट्रांसफार्मर के पांच में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आया था। नेक्स्ट बात करते हैं प्रतिरोध का। प्रतिरोध का वृत्तक्रम क्या होता है? प्रतिरोध का वृत्तक्रम क्या होता है? देखिए जो भी बच्चे आंसर कर रहे हैं, आप सभी लोगों से भाई, सभी लोगों से ये गुजारिश है, होता है क्या है ना, क्वेश्चंस पता नहीं चल पाता है, तो आप लोग क्वेश्चन नंबर लिखकर जरूर आंसर करिए, ताकि ये भी पता चले कि कितने बच्चे गलत आंसर कर रहे हैं और कितने बच्चे सही आंसर कर रहे हैं। तो प्लीज आप सभी लोग जो आंसर करें वो क्वेश्चन नंबर लिखकर जरूर करें। अब सिक्स का बी बताया है भाई, प्रतिरोध, प्रतिरोध यानी कि रेजिस्टेंस, और रेजिस्टेंस का वृत्तक्रम क्या होता है? वन अपॉन जी, यानी कि कंडक्टेंस, करेक्ट। तो कंडक्टेंस आंसर होगा बी। प्रतिरोध का वृत्तक्रम होता है कंडक्टेंस। अब जी बराबर वन अपॉन आर लिख लीजिए, आर बराबर वन अपॉन जी लिख लीजिए, और आर की यूनिट होती है ओम, ओम, और इसकी यूनिट होती है मो। ये भी एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, ठीक है, तो भूलिएगा नहीं। चलिए क्वेश्चन है, पचास कूलाम आवेश को पचास सेकंड की अवधि तक प्रवाहित होने पर धारा का मान क्या होगा? तो बहुत ही सिंपल है भाई। देखिए ये जो पा, ये पांच ऑप्शन काफी बच्चे देख रहे होंगे, सर पांच ऑप्शन क्यों है? तो भाई उनको बता दें भाई, राजस्थान में अगर कोई वैकेंसी आती है टेक्निकल, तो राजस्थान, ये भी क्वेश्चन जो है वो राजस्थान में पूछा गया क्वेश्चन है, राजस्थान पावर कॉर्पोरेशन में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए भाई पचास कूलम आवेश को तो हमें पता है आई बराबर क्या होता है, D Q by D T, Q by T. तो आवेश कितना है पचास, टाइम कितना है पांच, तो आंसर क्या आ जाएगा दस एम्पियर। आंसर है बी। क्लियर भाई, काफी बच्चों ने आंसर कर दिया, ठीक है। बिल्कुल क्वेश्चन नंबर लिखकर जरूर बोलिए भाई। पिया झा जी आप क्वेश्चन नंबर नहीं लिख रहे हैं, ठीक है। रितेश जी आपने भी नंबर नहीं लिखा, देखिए ये गलत बात है ना। अशोक जी ने आंसर बिल्कुल सही दिया है, लेकिन मुझे गेस करना पड़ता है। चलिए भाई इसका आंसर करिए। यदि समांतर में जुड़े हुए चार प्रतिरोधों को तुल्य प्रतिरोध आर है तो प्रत्येक प्रतिरोध का मान क्या होगा?
देखिए बोला जा रहा है अगर चार प्रतिरोध है, चार प्रतिरोध, एक, तीन और चार, और इनका टोटल हमने निकाला तो टोटल आ गया आर, तो इन प्रतिरोधों की वैल्यू क्या थी? ओके, आपसे ये पूछा जा रहा है। अगर ये एक्स है, ये एक्स है, ये एक्स है और ये एक्स है, और इसका पैरेलल निकालने के बाद समांतर आर आ रहा है, तो नेट क्या था? नेट क्या था? आर बाई फोर? नहीं नहीं नहीं, एट का ए होगा भाई, कैसे? सुनिए क्वेश्चन समझिए। यदि समांतर में जुड़े हुए चार बराबर प्रतिरोधों का तुल्य प्रतिरोध आर है, चार जो प्रतिरोध है उनका बराबर बराबर प्रतिरोध कुछ है और उनका जब समांतर निकालते हैं तो भैया आर मिल रहा है, तो ये एक्चुअल में क्या रहा होगा आपसे ये पूछ रहा है। तो इसका आंसर होगा सी ऑप्शन। देखिए कैसे, देखिए आपको पता है अगर समांतर में कई सारे प्रतिरोध लगे हुए हैं और सारे प्रतिरोध अगर बराबर हैं, फोर आर, फोर आर और क्या है ये भी फोर आर, तो इसका नेट क्या होगा? इसका नेट हो जाएगा, एक प्रतिरोध की वैल्यू ले लो फोर आर और इसको डिवाइड कर दो किससे, एक दो तीन चार ब्रांच लगी है तो चार से डिवाइड कर दो, आंसर क्या आ जाएगा आर आ करेक्ट। तो आंसर होगा फोर आर, करेक्ट। आंसर क्या होगा फोर आर. चलिए कोई बात नहीं, चलिए भाई मैं दावे के साथ कह रहा हूँ ये क्वेश्चन का आंसर करके बताइए। इस क्वेश्चन का आंसर जो भी बच्चा करेगा मैं मानूँगा कि हाँ भाई उसने सही किया है, लेकिन क्वेश्चन नंबर लिखना मत भूलिएगा। चलिए जल्दी से आंसर करके बताइए, और उसके बाद मैं बताता हूँ इसको कैसे जल्दी से करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, एट का सी बता रहे हैं बच्चे, एट का सी। देखिए काफी बच्चों ने निकाल लिया, लेकिन काफी बच्चे निकाल रहे हैं। देखिए बहुत सिंपल है, बोल रहा है दो प्रतिरोध है, एक प्रतिरोध है आर वन और एक प्रतिरोध है आर टू। अगर इन दोनों प्रतिरोधों को श्रृंखला में जोड़ते हैं, यानी कि R one plus R two कितना दिया हुआ है, R one plus R two दिया हुआ है पच्चीस, और जब समांतर में निकालते हैं यानी कि R one parallel R two कितना दिया हुआ है, ये दिया हुआ है छः।
अगर जब सीरीज में जोड़ते हैं तो कुल प्रतिरोध 25 ओम आता है, जब समांतर में जोड़ते हैं तो कुल प्रतिरोध 6 आता है। तो दोनों प्रतिरोध की वैल्यू क्या होगी ये निकालना है। काफी बच्चे सॉल्व कर रहे होंगे, भाई 20 5 जोड़ेंगे तो 25 हो रहा है, 10 20 तो 30 हो रहा है, 10 और 25 तो ऐसे जोड़ रहे हैं। कुछ नहीं करना, आपको एक सिंपल सा तरीका मैं ये बता दे रहा हूँ। ये दोनों, इन दोनों को गुणा कर लीजिए। देखिए हमेशा एक नियम होता है, R one into R two ये बराबर होता है सीरीज इंटू पैरेलल, ये नियम होता है। यानी कि 25 को 6 से गुणा कर लो, आर सीरीज की वैल्यू कितनी है 25 और पैरेलल की वैल्यू कितनी है 6, तो 25 को 6 से गुणा करोगे तो कितना आएगा 150। तो जहां पर भी गुणा आपको 150 मिल जाए, 10 गुणे 15 150, तो ये हो गया आपका आंसर। ठीक है, 25 और 6 का गुणा करने पे क्या आ रहा है 150 आ रहा है, तो ये हो गया आपका आंसर। जैसे मैं एक क्वेश्चन देता, दो रेजिस्टेंस हैं जिनका सीरीज जोड़ते हैं तो जोड़ने पे आपको 36 मिलता है, और पैरेलल लेते हैं R one parallel R two, parallel लेने पर 5 ओम आता है, तो वो दो प्रतिरोध क्या होंगे? ऑप्शन दे दिया आपको, 20 एंड 16, ऑप्शन बी 15 एंड 11, ऑप्शन सी, ऑप्शन डी 24। देखिए सुनिएगा क्वेश्चन मेरा, मैं कह रहा हूं अगर मान लेते हैं दो प्रतिरोध है, उन दो प्रतिरोधों को जब श्रेणी में जोड़ता हूं तो 36 आता है, समांतर में जोड़ता हूं तो 5 ओम आता है, तो बताइए आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन को। मान लीजिए question number A, question number A है इसका। चलिए भाई आंसर करिए, आंसर क्या होगा? मैं कह रहा हूं अगर दो रजिस्टर हैं जिनको जब श्रेणी में जोड़ते हैं तो 36 आता है, समांतर करते हैं तो 5 आता है, तो वो दो प्रतिरोध क्या होंगे? अब आप जोड़ने लग जाएंगे, सोचने लग जाएंगे, कुछ नहीं करना है, इन दोनों को गुणा करो, 36 गुणे 5 कितना होगा, 36 गुणे 5 कितना होगा बच्चों जल्दी से बताइए भाई। ये बहुत ही बढ़िया ट्रिक बता रहा हूं मैं आपको, ट्रिक देखिए, ट्रिक यहाँ पर ये लिखा हुआ है ट्रिक, ट्रिक। छत्तीस और पांच को गुणा करो, छत्तीस गुणे पांच कितना होगा, ये होगा 180। तो जहां पे 180 मिल जाए, बीस गुणे सोलह, बीस गुणे सोलह, सोलह दूनी बत्तीस है तो 320 मिलना नहीं होगा। पंद्रह गुणे ग्यारह, अरे ये भी नहीं होगा, पंद्रह गुणे ग्यारह डेढ़ सौ, यानी कि उसके बाद फिर से पंद्रह, ये तो एक सौ पैंसठ हो जाएगा। छः तो एक अट्ठारह, एक सौ अस्सी, ये जैसे ही देखा आपने टिक किया, एग्जाम में टिक कर दिया भाई, तीस और छः क्लियर। कितने बच्चों को ये ट्रिक समझ में आ गई, जल्दी से बताइए भाई, जल्दी से कमेंट करके बताइए, ट्रिक समझ में आ गई कि नहीं आ गई, कमेंट करके बताइए आप लोग, ट्रिक समझ में आई कि नहीं आई भाई, जल्दी से बताइए। ये वाली ट्रिक, ये वाली ट्रिक समझ में आई कि नहीं आई, जल्दी से बता दीजिए। कितने लोगों को ट्रिक समझ में आ गई? ओके, कितने बच्चों को ट्रिक नहीं समझ में आई? देखिए कुछ नहीं करना है, अगर दो रजिस्टर्स दिए हुए हैं जिनका सीरीज दिया हुआ है और जिनका पैरेलल दिया हुआ है, तो सीरीज पैरेलल का कर दो गुणा, सीरीज और पैरेलल का कर दो गुणा, जो आंसर आए ऑप्शन में जो दिए हो दोनों रजिस्टर्स को कर दो गुणा, जहां आंसर बराबर हो जाए वही आपका आंसर है, करेक्ट। तो भाई दो रजिस्टर, मैं कह रहा हूं दो रजिस्टर एक है जिनका जोड़ने पे 36 आता है, समांतर पे 5 आता है, तो 36 गुणे 5 किया, 36 पंजे 180। अब दोनों जो ऑप्शन दिए हैं उन ऑप्शंस को गुणा कर लो, जहां पे आंसर आ जाए वही आंसर मेरा सही है, करेक्ट। चलिए देखिए भाई, चलिए कमेंट करके बताइए भाई, जल्दी से कमेंट करके। चलिए देखिए बच्चों, जल्दी से कमेंट बताइए, ए तथा बी बिंदुओं के बीच का प्रभावी प्रतिरोध कितना है? भाई ए और बी, यहां से आपको प्रतिरोध निकालना है, ए और बी के बीच का प्रतिरोध, ये ए और बी बिंदुओं के बीच का प्रतिरोध क्या होगा? ए और बी बिंदुओं के बीच का प्रतिरोध क्या होगा? जल्दी से आंसर बताइए। ओके देखिए कितना दिया हुआ है, देखिए ध्यान से देखिए, ये दिया हुआ है 2 ओम, ये दिया हुआ है 0.5 ओम, ये भी दिया हुआ है 0.5 ओम, ये दिया हुआ है 2 ओम, तो ये दिया हुआ है 2 ओम, करेक्ट। तो आपसे पूछ रहा है आंसर क्या होगा, आंसर क्या होगा? काफी बच्चे आंसर कर रहे थे। अरे भाई देखिए टेंथ का डी, टेंथ का डी बता दिया। देखिए कैसे करना है सॉल्व भाई, इधर से देखो, इधर से देखो, इधर से देखो, ये दो दो किसमें लगा है, समांतर में, ये दो दो किसमें लगा है, समांतर में। तो देखो इस क्वेश्चन को मैं यहां बना रहा हूं फिर से, देखिए ये एक सेकंड का क्वेश्चन है, एक सेकंड का। आपसे कह रहा है इन दो बिंदुओं के बीच जोड़ो। तो आप क्या करने वाले हो भाई, आप सबसे पहले इनका सॉल्व करो। दो दो का समांतर, दोनों बराबर रजिस्टर है तो इनका इनका समांतर क्या हो जाएगा भाई, इनका इनका समांतर ये हो जाएगा, दो दो यानी कि एक ओम, और ये कितना है, ये भी दो है। तो भाई अब अगर आप देखोगे ये सारा क्या है, श्रृंखला में पॉइंट फाइव एक और ये, तो ये श्रृंखला में, तो ये फिर से ऐसा हो जाएगा, ये दो और ये दो, दो दो का समांतर लोगे कितना आ जाएगा, दो दो का समांतर आ जाएगा एक ओम, दो दो का समांतर क्या आ जाएगा एक ओम, तो आंसर क्या हो जाएगा बी, आंसर क्या हो जाएगा बी। लेकिन सुनो, ये इस क्वेश्चन में कुछ दम नहीं था भाई, ये क्वेश्चन बेवकूफ बना रहा था और हम बन रहे थे। ध्यान से देखिए, अगर आप यहां से देखो, देखो यहां से, इस जगह से, इस जगह से, इस जगह से देखो, इस जगह से, इस जगह से, इस जगह से आप देखो दो ओम के समांतर में ही तो कुछ लगा है। एक्चुअल में ये दो ओम के समांतर में ही तो ये सब कुछ लगा है। तो यानी कि दो ओम के समांतर में अगर कुछ लगाओगे तो भैया समांतर का एक नियम होता है, समांतर प्रतिरोधों का एक नियम है कि अगर मान लीजिए कि दो ओम का रजिस्टर है और एक चार ओम का रजिस्टर है तो इनका जो समांतर आएगा वो दो से छोटा आएगा। ये नियम होता है कि अगर कोई दो प्रतिरोधों को आप समांतर में ले रहे हो तो जो सबसे छोटा प्रतिरोध होगा उससे भी आंसर छोटा ही आएगा। जैसे दो है और चार है तो आंसर जो आएगा वो दो से छोटा ही आएगा, ये बिल्कुल तय है। अगर दो है, पांच है, आठ है तो मैं ये बोल सकता हूं दो पांच आठ में किसी भी नंबर को ले लो उससे छोटा ही आंसर होगा। जैसे दो है, पांच है, आठ है, दो पांच आठ तो आंसर दो ओम से छोटा होगा। तीन चार पांच, तीन चार पांच ले लिया, समांतर जोड़ेंगे तीन से छोटा ही आएगा। क्या आए मुझे नहीं पता, डेढ़ आएगा कि वन पॉइंट फाइव आएगा, जो भी आए, लेकिन तीन चार पांच है तो तीन से छोटा ही आएगा। यहां आप जैसे ही देखोगे दो के समांतर में ही कुछ लगा है तो आंसर दो से छोटा होगा, और दो से छोटा सिर्फ एक ऑप्शन है, दो से छोटा भैया एक ही ऑप्शन है, दो से छोटा सात नहीं हो सकता, दो से छोटा दो, दो तो खुद दो के बराबर है, चार नहीं हो सकता। तो आंसर क्या करिए, एक ओम को टिक कर दीजिए।
ये भी ट्रिक ही था। कितने लोगों को मेरी बात समझ में आई है, जल्दी से आंसर करिए भाई। कितने बच्चों को मेरी बात समझ में आ गई है, जल्दी से कमेंट करके बताइए कि जब भी आप समांतर निकालते हैं, समांतर निकालते समय, समांतर निकालते समय अगर दो ओम, चार ओम और छह ओम, दो चार छह का समांतर लोगे तो आंसर दो से छोटा आएगा। पांच दस पंद्रह, पांच दस पंद्रह का अगर समांतर लूंगा, जो भी आए वो तो कैलकुलेट कर लेंगे, पांच दस पंद्रह का समांतर ले रहे हैं तो पांच दस पंद्रह का जो भी समांतर आएगा वो पांच ओम से छोटा होगा, करेक्ट। तो भाई आंसर क्या हो जाएगा, दो ओम से छोटा हो जाएगा। चलिए आंसर दूसरा करते हैं। किसी भी तापमान पर प्रतिरोध किस रूप में व्यक्त किया जा सकता है? भाई किसी भी तापमान पर प्रतिरोध किस रूप में व्यक्त किया जा सकता है, तो ये बहुत बार पूछा जाता है भाई, ये बहुत बार पूछा जाता है कि वन प्लस, तो इसका आंसर है सी, भूलिएगा नहीं, ये कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, सी। आर अगर टेम्परेचर बढ़ता है या घटता है तो टेम्परेचर के बढ़ने और घटने के कारण रेजिस्टेंस भी चेंज होता है, और रेजिस्टेंस चेंज होगा तो आर बराबर R reference one plus alpha delta T. Alpha यहाँ पर जो है, अल्फा को हम कहते हैं टेम्परेचर कोफिशिएंट, टेम्परेचर कोफिशिएंट, ताप गुणांक, हिंदी में कहते हैं ताप गुणांक, करेक्ट। चलिए भाई, यदि आर प्रतिरोध के तार को खींचकर उसकी लंबाई को दो गुना कर दिया जाता है तो बताइए क्या होगा। बिल्कुल हेलो टू एवरीवन, सभी लोगों को हेलो। और बिल्कुल बिना सॉल्व किए भी आप आंसर निकाल सकते हैं अगर आप थोड़ा सा आ, फास्ट करेंगे तो। चलिए भाई यहाँ पे बताइए क्या होगा, यदि आर प्रतिरोध के तार को खींचकर उसकी लंबाई को दो गुना कर दिया जाए तो आंसर क्या होगा। तो इसमें याद रखिएगा, जब भी किसी तार को हम खींचकर बढ़ाते हैं तो जो रेजिस्टेंस होता है वो एन स्क्वायर टाइम्स हो जाता है। यानी कि अगर किसी तार को खींचकर एन गुना कर दें, कितना गुना कर दें, एन गुना, उसकी लंबाई को अगर एन गुना बढ़ा दें तो प्रतिरोध जो होगा वो एन स्क्वायर टाइम्स हो जाता है। यहाँ पे प्रतिरोध को खींचकर उसकी लंबाई को दो गुना किया है, यानी कि एन बराबर यहाँ पर क्या है, एन बराबर यहाँ पर टू है बाबू, तो आंसर क्या हो जाएगा, फोर are हो जाएगा। ठीक है, खींच कर बोला गया, अगर खींचने की बात ना करता, सिर्फ कहता कि तार की लंबाई को दो गुना कर दिया गया तो आंसर दो आर होता। मेरी बात को ध्यान दीजिएगा, जब भी खींच कर बोलेगा तो आंसर दो का स्क्वायर में यानी कि एन का स्क्वायर करेंगे, और खींच कर नहीं बोल रहा है तो सिर्फ दो गुना या चार गुना या तीन गुना, जो भी जितने टाइम्स होता है वो आंसर होगा।
चलिए भाई क्वेश्चन नंबर तेरह, ओम के नियम के अनुसार आर किसके बराबर होता है? भाई ये तो बड़ा सिंपल है, आप सभी को होता है वी बराबर होता है I R और आर बराबर होता है वी बाई आई. ठीक है, ये तो बड़ा सिंपल है, सभी को कर लेंगे। पृथ्वी का प्रतिरोध है, भाई पृथ्वी का प्रतिरोध कितना है? तो आप सभी लोगों को पता है पृथ्वी का जो प्रतिरोध होता है, पृथ्वी कैसी है? पृथ्वी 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 है गोल भैया, पृथ्वी है गोल तो पृथ्वी का प्रतिरोध भी होगा गोल, यानी कि जीरो। करेक्ट। पृथ्वी है गोल तो पृथ्वी का प्रतिरोध भी होगा जीरो, याद रखिएगा। बहुत लोग सोचते हैं पृथ्वी बहुत बड़ी है तो अनंत लगा दे, नहीं भाई अनंत मत लगाइएगा, ठीक है। यदि हम किसी वायर के डैश को दुगना करते हैं तो उसके प्रतिरोध दुगना हो जाता है। तो देखिए प्रतिरोध जो होता है, प्रतिरोध बराबर होता है रो एल बाई ए। तो अगर आपको प्रतिरोध दुगना करना है, आर को टू are करना है, तो भाई कैसे दुगना होगा? इन दोनों में से कुछ करना पड़ेगा। तो देखिए क्या दुगना करें हम, यदि किसी वायर के डैश को दुगना करते हैं, अगर हम लंबाई को दुगना कर दें तो प्रतिरोध दुगना हो जाएगा। तो आंसर हो जाएगा सी, पंद्रहवें का। भाई फिर से आप लोग नंबर नहीं लिख रहे हैं, नंबर्स लिखकर बताइए आंसर, पंद्रहवें का ये, सोलहवें का ये। ओके, क्वेश्चन नंबर जरूर लिखिए, क्वेश्चन नंबर लिखकर आंसर करिए। केसीएल के सिद्धांत पर आधारित है, भाई केसीएल किस सिद्धांत पर आधारित है? Kirchhoff current law. तो किरचॉफ ने, अगर बात करें किरचॉफ सर की, तो किरचॉफ सर ने दो लॉ दिए हैं किरचॉफ, एक है केसीएल और दूसरा है केवीएल। तो जो केसीएल है वो आवेश के संरक्षण पर आधारित है और जो केवीएल है ये ऊर्जा पर आधारित है, ऊर्जा के संरक्षण पर, और ये आधारित है बाबू आवेश पर। तो आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, चलिए दूसरा क्वेश्चन है, यदि दो प्रतिरोध R1 R2 एक वोल्टेज स्रोत V के टर्मिनलों के बीच श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, यानी कि दो प्रतिरोध हैं, ये V है, ये R1 है और ये क्या है, R2 है, जुड़े हुए हैं, तो R2 के टर्मिनल के बीच वोल्टेज ड्रॉप ज्ञात करिए, यानी कि ये निकालना है। तो ये कितना होता है, वोल्टेज डिवीजन रूल लगाइए, V2 बराबर होता है R2 into V upon R one plus R two. ये सभी लोगों को पता होगा क्योंकि ये है वोल्टेज डिवीजन रूल। तो आंसर हो जाएगा भाई V into R two upon R one plus R two, यानी कि सत्रहवें का हो जाएगा सी नहीं डी, सत्रहवें का डी होगा भाई, सत्रहवें का होगा डी, सी नहीं। ठीक है, चलिए एक संधारित्र में कैपेसिटर की ऊर्जा क्या होती है? भाई बड़ा सिंपल है, ई बराबर होता है, आपने पढ़ा होगा हाफ सी वी स्क्वायर, सभी ने पढ़ा होगा बच्चों ने, हाफ सी वी स्क्वायर, तो बी कर दीजिए। ओके क्लियर, इसमें कुछ भी कठिनाई नहीं है। क्वेश्चन नंबर का आंसर जरूर लिखिए, सभी लोगों को आंसर लिखना है। पिया जी आपको बार बार मैं कह रहा हूँ बेटा, क्वेश्चन नंबर का आंसर, क्वेश्चन नंबर लिखकर आंसर करिए। चलिए इसका आंसर करिए। एक प्रत्यावर्ती विभव के लिए रूप गुणांक, रूप गुणांक को कहते हैं फॉर्म फैक्टर, फॉर्म फैक्टर। और फॉर्म फैक्टर बराबर क्या होता है भाई? फॉर्म फैक्टर बराबर होता है आरएमएस अपॉन एवरेज, और एवरेज का दूसरा नाम है मीन, एवरेज का दूसरा नाम है मीन, यानी कि RMS value upon mean value. पहला ही आंसर सही है, ठीक है, पहला ही आंसर सही। और एग्जाम में ये भी पूछ लेता साइन वेव के लिए, साइन वेव के लिए भैया फॉर्म फैक्टर क्या होता है? तो साइन वेव के लिए फॉर्म फैक्टर होता है एक दशमलव एक एक, नाइनटीन का ए, ठीक है, नाइनटीन का ए। मैं देख रहा हूँ काफी बच्चे बहुत सही आंसर करते हैं भाई, बिल्कुल। सूरज जी बोल रहे हैं सर मैं फिटर से हूँ लेकिन विद्युत पढ़ने में मजा आता है, बहुत अच्छी बात है। चलिए भाई जल्दी से आंसर करिए। देखिए अब ये क्वेश्चन में जरूरी नहीं कि यही है, लेकिन दो कैपेसिटर अगर समांतर में जुड़े हैं तो उस पर संबंधित प्रश्न जरूर आता है आपके एग्जाम में। और आपको पता है जब समांतर में जुड़े होते हैं तो ये बिल्कुल वैसे सॉल्व किए जाते हैं जैसे कि रजिस्टर को सॉल्व करते हैं। तो आठ और आठ का पैरेलल लेना है, लेकिन आठ आठ का पैरेलल चार नहीं हो जाएगा, यहां पर हो जाएगा सोलह, तो आंसर हो जाएगा ए, सोलह माइक्रोफैरेड, ठीक है। ट्वेंटी, निम्नलिखित परिपथ में कुल धारिता क्या है? ये तो हो गया है। अब क्वेश्चन नंबर आ गया हम ट्वेंटी वन पर। विद्युत धारा I three, भाई I three का मान बताना है। अब ये किसके द्वारा होगा? ये होगा केसीएल के द्वारा। तो चलिए यहां से शुरू करते हैं। तो आपको पता है किरचॉफ ने क्या बोला था कि भाई सभी धाराओं का बीजगणितीय सम शून्य के बराबर होता है। तो चलिए यहां से चलते हैं। आई टू यहां से निकल रही है, तो आने वाली करंट को हमने मान लिया प्लस, जो नोड की तरफ आ रही है स्टूडेंट्स, जो नोड की तरफ, जो जंक्शन की तरफ, जो संधि बिंदु की तरफ आ रही है करंट, उसको प्लस मानूंगा, और जो जा रही है उसको मैं माइनस मानूंगा। तो आंसर देखते हैं। देखिए ये जा रही है तो मैंने लिखा माइनस का आठ, ये भी जा रही है तो माइनस का I three, ये आ रही है तो प्लस का दस, ये भी आ रही है प्लस का पांच।
ये जा रही है तो माइनस का दो, और ये आ रही है तो प्लस का चार, और ये बराबर हो जाएगा जीरो, ठीक है। अब देखिए माइनस का आठ और माइनस का दो, ये तो हो जाएगा माइनस का टेन, माइनस का I three, दस पाँच पंद्रह और चार उन्नीस, प्लस का उन्नीस बराबर जीरो। तो यहाँ से हम क्या लिख देंगे, यहाँ से हम लिख देंगे भाई I three बराबर हो जाएगा नाइन, सी ऑप्शन। इक्कीस का, इक्कीस का ट्वेंटी वन का भाई सी ऑप्शन, ठीक है। गब्बर जी समझ में नहीं आया भाई, ये केसीएल किरचॉफ का नियम है। किरचॉफ का नियम क्या कहता है? किरचॉफ का नियम कहता है समस्त धाराओं का बीजगणितीय योग शून्य के बराबर होता है। आने वाली करंट बराबर होती है जाने वाली करंट के। तो जो करंट आ रही है उसको प्लस मान लीजिए, जो करंट जा रही है उसको माइनस मान के सॉल्व कर लीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर टू, एक हजार वाट का हीटर दो घंटे चलाने पर, चलाए जाने पर कितनी यूनिट बिजली करेगा? तो इसका फॉर्मूला होता है ई बराबर power into time, correct? Power into time. Time यहां पर हमें लेना है घंटे में, टाइम किसमें लेना है? घंटे में। देखिए आवर में, इसको आवर में लेना और इसको किसमें लेना है? किलो वाट में। तो जब ये लेंगे तो एनर्जी की यूनिट आती है यूनिट में, किसमें आती है? यूनिट में। तो देखिए पावर दिया हुआ है एक हजार वाट, यानी कि एक हजार बराबर हो गया एक किलो वाट, और टाइम बराबर क्या है? दो घंटे, तो ये हो गया दो आवर, तो गुणा कर लेंगे आएगा दो, तो ये हो गया दो किलो वाट आवर, और दो किलो वाट आवर बराबर होती है दो यूनिट के, तो आंसर हो जाएगा बी। क्लियर? बहुत ही सिंपल है, सभी बच्चों को आ गया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री बताइए, किसी कैपेसिटर के चार्ज, अब कोई कैपेसिटर है, ये कैपेसिटर है, इस कैपेसिटर के अक्रॉस अगर हम वोल्टेज लगा देते हैं V, और इसके कैपेसिटर की धारिता है C, तो बताइए कितना चार्ज स्टोर करेगा। तो इसके लिए फॉर्मूला होता है Q बराबर सी वी। ये सेट कर लीजिए जहां पर भी बैठ रहा हो। तो आपसे क्या पूछ रहा है, C के बीच में संबंध क्या है, तो भाई यहाँ पे C बराबर हो जाएगा Q by V, Q by V यानी कि ए ऑप्शन। Q बराबर सी वी होता है, Q बराबर सी वी होता है, ना कि C बराबर Q, Q V होता है। Q बराबर सी वी होता है, याद रखिएगा। ओके, नाउ नेक्स्ट है शक्ति पावर कारक, पावर फैक्टर का अधिकतम मान होता है। भाई किसी पावर फैक्टर का अधिकतम मान क्या हो सकता है? पावर फैक्टर यानी कि कॉस फाई, कॉस फाई की मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है? क्वेश्चन नंबर चौबीस, क्वेश्चन नंबर चौबीस का आंसर करिए भाई। क्वेश्चन नंबर चौबीस बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर चौबीस का मैक्सिमम वैल्यू हो सकता है इकाई, यानी कि आंसर होगा बी। इकाई से अधिक नहीं हो सकता है संतोष जी, कॉस और साइन का मान एक से ज्यादा होता ही नहीं है। चलिए, किसी एलसी परिपथ में, कोई एलसी परिपथ है, एलसी परिपथ है, तो आपसे पूछ रहा है दोलन, यानी कि जो दोलन होंगे उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होगी? तो इसकी फ्रीक्वेंसी होती है one upon two pi root L C, और यूनिट होती है हर्ज में। क्लियर? चलिए ये भी रिपीट हो गया। देखिए श्रृंखला आरएलसी में अनुनादी आवृत्ति अगर आपसे पूछ ले तो अनुनादी आवृत्ति का फॉर्मूला होता है एफ आर बराबर one upon two pi root L C. Clear? चलिए इसका आंसर कर दीजिए। अगर आर बराबर तीन ओम है, एक्सएल बराबर चार ओम है, सीरीज में है, तो इसका सर्किट का इंपिडेंस क्या होगा, यानी कि ये आपसे पूछ रहा है। तो हम जानते हैं जेड बराबर होता है under root R square plus XL का स्क्वायर। आर कितना है? आर है तीन, तो चार का स्क्वायर, यानी कि आंसर आ जाएगा पच्चीस बराबर पाँच ओम, सी पाँच ओम। भाई आप लोग क्वेश्चन नंबर लिखकर आंसर नहीं करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का सी बोलिए। एक प्रत्यावर्ती वोल्टेज में सौ वोल्ट का आयाम होता है तो इसका आरएमएस मान क्या होगा? देखिए आपको बोल दिया है, ये टाइम है, ये वोल्टेज है, ये प्रत्यावर्ती वोल्टेज में हंड्रेड वोल्ट यानी कि ये वीएम दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है? वीएम, वीएम। और आरएमएस बराबर क्या होता है? आरएमएस बराबर होता है वीएम बाई रूट टू। वीएम दे दिया सौ, सौ बटे रूट टू, और एक बटा रूट टू की वैल्यू होती है point zero seven zero seven into hundred, यानी कि ये हो जाएगा सत्तर दशमलव सात वोल्ट। ठीक है, चलिए वोल्ट एम्पियर रिएक्टिव, ये भी बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। वोल्ट एम्पियर रिएक्टिव निम्न में से किसकी इकाई है? V A R, V A R निम्न में से किसकी इकाई है? तो भैया V A R volt ampere reactive, यानी कि जो पावर होती है एस, एस बराबर होता है P plus J Q. P को हम कहते हैं एक्टिव पावर, हिंदी में कहते हैं वास्तविक शक्ति, वास्तविक शक्ति, और क्यू को कहते हैं रिएक्टिव पावर, करेक्ट। यूनिट की बात करें भाई तो इसकी यूनिट होती है वॉट में और इसकी यूनिट होती है वोल्ट एम्पियर रिएक्टिव, और शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं वी ए आर। तो आंसर हो जाएगा एक्टिव रिपल्सिव, प्रतिघाती शक्ति। यहाँ रिपल्सिव लिख गया है, ये होगा reactive, reactive power, correct. Three phase delta connection की लाइन धारा होती है, थ्री फेज डेल्टा कनेक्शन की लाइन धारा, भाई आपको पता है दो तरह के कनेक्शन होते हैं, स्टार और डेल्टा। स्टार कनेक्शन में जो करंट होती है फेज करंट बराबर होती है लाइन करंट के, ठीक है, लेकिन जो लाइन वोल्टेज होता है वो रूट थ्री टाइम्स होता है फेज वोल्टेज के। डेल्टा में करंट बराबर होती है, लाइन करंट बराबर होती है किसके, फेज करंट के, सॉरी लाइन करंट जो होती है वो रूट थ्री टाइम्स होती है किसके, फेज करंट के। तो यहाँ पे वोल्टेजेस बराबर होते हैं। तो आपसे पूछ रहा थ्री फेज डेल्टा कनेक्शन लाइन धारा, लाइन धारा क्या होगी, फेज धारा का तीन रूट थ्री टाइम्स होगी, सी, सी होगा भाई। डेल्टा में वोल्टेज बराबर होते हैं। इकतीसवां बताइए, स्टार से जुड़े तीन फेज का फेज वोल्टेज 230 वोल्ट है, तो इनका लाइन वोल्टेज क्या होगा? भाई हमें पता है स्टार कनेक्शन में लाइन करंट तो बराबर होती है किसके, फेज करंट के, लेकिन जो लाइन वोल्टेज होता है, लाइन वोल्टेज जो लाइन वोल्टेज होता है वीएल बराबर वो रूट थ्री टाइम्स होता है वीपीएच के, फेज वोल्टेज के। तो फेज वोल्टेज दिया हुआ है, रूट थ्री को गुणा कर दो 230 से, ओके। इसकी वैल्यू होती है एक दशमलव सात तीन दो गुणा करिए 230 से, तो भाई मल्टीप्लाई कर लीजिए और आंसर निकाल लीजिए। तो इसका आंसर लगभग लगभग हो जाएगा, लगभग लगभग ये 400 के आसपास आ जाएगा, ठीक है। नाउ नेक्स्ट है, लेड एसिड बैटरी से बने, लेड एसिड बैटरी के सिरे जो टर्मिनल होते हैं भैया, नाम ही में है लेड, तो किस चीज के बने होते हैं? लेड के बने होते हैं। आयरन निकल कोबाल्ट ये धातुएँ कैसी है? आयरन निकल कोबाल्ट, इसको नाम सुना होगा एल निको। परमानेंट मैग्नेट अगर बनाना है तो एल्युमिनियम निकल कोबाल्ट इनको लेते हैं, करेक्ट। निकल कोबाल्ट यहाँ दिखाई ही रहा है, तो ये होते हैं लोह चुंबकीय यानी कि फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। ये कैसे होते हैं? ये होते हैं ferromagnetic material. Iron nickel cobalt ferromagnetic material होते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आई थिंक आप सभी लोगों को अच्छा लग रहा होगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो आपके किसी भी एग्जाम में आने वाले हैं। अच्छा, बहुत सारे बच्चों से मैं एक क्वेश्चन पूछ लेता हूँ भाई, कितने बच्चे हैं जो तैयारी कर रहे हैं एएलपी वगैरह की? एएलपी की वैकेंसी क्योंकि जल्द ही आने वाली है, बहुत दिनों से रूपरेखा तैयार की जा रही है भारतीय गवर्नमेंट के द्वारा, इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा। तो कितने बच्चे हैं जो तैयारी कर रहे हैं एएलपी की? भाई जल्दी से जरा कमेंट कर दें, और कैसी तैयारी चल रही बाबू ये भी जरा बता दीजिए भाई, ठीक है। तो कैसी तैयारी चल रही, लग रहा है ना कि तैयारी होगी कि नहीं होगी भाई? तो मैं आप लोगों से हमेशा बस यही करूंगा, देखिए मैं दो चीजें बताऊंगा, सिर्फ दो चीजें। आप कहीं भी तैयारी करिए, किसी भी प्लेटफॉर्म से तैयारी करिए, मैं नहीं कह रहा हूं आप कि मेरे से ही पढ़िए, आप कहीं से भी तैयारी करिए, बस आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप अपने साथ धोखा मत करिएगा और धोखा होने मत दीजिएगा। धोखा पहला ये है कि आप तैयारी कर रहे हैं लेकिन मन से पढ़ नहीं रहे हैं, ये गलत है भाई। बिल्कुल मन से पढ़िए, उद्देश्य बना लीजिए कि सफल होना है, और अगर उद्देश्य बना लिया तो आपको कोई फिर रोक नहीं सकता है, समझ रहे हैं? सफलता भी उसी का साथ देती है जो स्वयं का साथ देता है, और अगर आप अपने आप को ही धोखा दे रहे हैं तो फिर किस बात की तैयारी भाई।
ट्रेड से डर ना लगे भाई, अगर ट्रेड से डर ना लगना है तो भाई आ जाइए भाई, आइए MD Classes को ज्वाइन करिए, मेरे से पढ़िए। मैं कह रहा हूँ ट्रेड से मैं डर नहीं लगने दूंगा, ठीक है। चलिए अच्छा आगे देखते हैं। ये हो गया। बीएच लोब का क्षेत्रफल क्या दर्शाता है भाई? बीएच लोब का क्षेत्रफल आपने पढ़ा होगा, बीएच, बी को कहते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी, चुंबकीय फ्लक्स का घनत्व। तो आपने कुछ ऐसा देखा होगा, देखिए ट्रेड से कभी डर नहीं लगना चाहिए, ऐसा, इसको कहते हैं BH lobe. BH lobe, BH lobe हमेशा दिखाता है भाई हिस्टेरिसिस लॉसेस को। किसी मटेरियल के अंदर जो हिस्टेरिसिस लॉसेस होते हैं, हिस्टेरिसिस लॉसेस होते हैं उसको दिखाता है, इसीलिए इसको हिस्टेरिसिस कर्व भी कहते हैं। टेस्ला किसकी यूनिट है? टेस्ला किसके बराबर होता है? टेस्ला किसके बराबर होता है? What is the unit of tesla? Tesla यानी कि बी, बी की यूनिट होती है टेस्ला, और टेस्ला बराबर होता है वेबर पर मीटर स्क्वायर। क्यों? क्योंकि बी बराबर होता है फाई बाई ए, और फाई यानी कि फ्लक्स और ए यानी कि एरिया, ठीक है। और फ्लक्स की यूनिट होती है वेबर, एरिया की होती है मीटर स्क्वायर, तो आंसर हो जाएगा वेबर मीटर स्क्वायर। तो भाई 35 क्वेश्चन हमने कर लिए हैं और आगे क्लास को लगातार मैं कंटिन्यू जारी रखना हूं, ठीक है। तो भाई सभी से फिर से मैं कह रहा हूं, जो बच्चे भी आंसर कर रहे हैं, निशा जी, अशोक जी और प्रद्युमन जी, आप सभी लोग भाई, अजय जी, अंकज जी, राहुल जी, सभी लोग आप लोग भाई क्वेश्चन नंबर जरूर लिखिए, ठीक है। डीसी मशीनों के ब्रश किसके बने होते हैं भाई? डीसी मशीन के ब्रश बने होते हैं, किसके बने होते हैं? कार्बन के, बचपन से पढ़ते आए हैं भाई। डीसी मशीनों के ब्रश बने होते हैं कार्बन के, कार्बन के बने हो सकते हैं, अगर कार्बन नहीं है तो ग्रेफाइट के बने हो सकते हैं, ग्रेफाइट, कार्बन या ग्रेफाइट के बने होते हैं। सैंतीस, डीसी मशीन में कम्यूटेटर का काम क्या है? कम्यूटेटर को हिंदी में कहते हैं दिक परिवर्तक। कम्यूटेटर, कम्यूटेटर को हिंदी में कहते हैं दिक परिवर्तक। देखिए कुछ ऐसा बना होता है कम्यूटेटर, ऐसा ऐसा बना होता है। कम्यूटेटर में बहुत सारे सेगमेंट्स होते हैं, ऐसे बहुत सारे सेगमेंट होते हैं। और कम्यूटेटर हमेशा कहाँ रखा होता है? कम्यूटेटर हमेशा रखा होता है रोटर पर, क्योंकि जब कम्यूटेटर घूमेगा तभी ये एसी को डीसी में बदलेगा। कम्यूटेटर जनरेटर के लिए एसी वोल्टेज को डीसी वोल्टेज में बदलता है, वहीं मोटर के लिए डीसी को एसी में बदलता है, करेक्ट। तो कम्यूटेटर एक तरह का रोटेशनल रेक्टिफायर है, ठीक है, इसीलिए इसको कहते हैं दिक परिवर्तक। इसको कभी-कभी रेक्टिफायर भी बोलते हैं, करेक्ट।
मैकेनिकल रेक्टिफायर बोलते हैं। तो आंसर होगा एसी को डीसी में रूपांतरित करता है, डीसी को एसी में, तो आंसर सी लगाएंगे यहाँ पर, सी। नाउ नेक्स्ट है लैप वाउंड डीसी मशीन में समांतर पथों की संख्या। भाई लैप, लैप ई, देखिए आपने पढ़ा होगा ईबी, ईबी बराबर होता है five P N Z by sixty A. A क्या होता है? ए होता है समांतर पथों की संख्या। तो आपसे कह रहा है लैप वाइंडिंग, वाइंडिंग दो तरह की होती है जनरेटर में, लैप वाइंडिंग दो तरह की होती है, एक होती है वेव और एक होती है लैप, करेक्ट। तो आपसे कह रहा है भैया लैप वाइंडिंग में समांतर पथों की संख्या क्या होती है? समांतर पथ क्या होते हैं? समांतर पथ होते हैं ए। तो देखो लैप में बाबू यहाँ क्या बना हुआ है, याद कुछ करना ही नहीं है, ये ए यानी कि ए बराबर होता है पी। और वेव कैसी बनाओगे? वेव ऐसी बनती है, तो एक दो, यहाँ पर ए बराबर होता है दो, करेक्ट। तो अगर आपसे पूछ लैप वाइंडिंग में, तो लैप वाइंडिंग में क्या होगा? लैप के नाम में ये ए बराबर पी, यानी कि ध्रुवों की संख्या की, ध्रुवों की संख्या के बराबर, यानी कि सी हो जाएगा, करेक्ट। और अगर पूछता वेव के लिए तो वेव के लिए होता दो। वेल्डिंग जनरेटर, भाई welding generator lap winding use की जाती है हाई करंट के लिए, और वेल्डिंग जनरेटर में हाई करंट ही इस्तेमाल होती है। लैप वाइंडिंग यूज करते हैं हाई करंट के लिए, लैप वाइंडिंग यूज करते हैं हाई करंट के लिए, वेव वाइंडिंग यूज करते हैं हाई वोल्टेज के लिए। और वेल्डिंग ट्रांसफार्मर में आपको वेल्डिंग करनी है, यानी कि बहुत हाई करंट चाहिए, तो लैप वाइंडिंग का इस्तेमाल करते हैं। डीसी जनरेटर में ब्रशों का कार्य क्या होता है? भाई ब्रशों का कार्य है घूमते हुए कम्यूटेटर से करंट को, धारा को एकत्रित करना। तो मेन काम है ब्रश का घूमते हुए कम्यूटेटर से धारा को प्राप्त करना। चलिए भाई एक बार जरा जोर से ये बता दीजिए कि अभी तक जो मैंने 40 क्वेश्चन कराए हैं, क्या आपको ऐसा नहीं लगता है कि ये क्वेश्चन बार-बार रिपीट होते हैं? कितने बच्चों को ऐसा लगता है भाई कि ये महत्वपूर्ण प्रश्न है? जल्दी से जरा कमेंट करके बताइए, ठीक है। और जल्दी जल्दी भाई आप लोग कमेंट करिए भाई, जल्दी से जल्दी से। बिल्कुल देखिए ये सारे महत्वपूर्ण है। अब देखिए इकतालीसवां क्वेश्चन देखिए, डीसी जनरेटर बदलता है। भाई डीसी जनरेटर, जनरेटर क्या होता है? जनरेटर यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, यानी कि जनरेटर, जनरेटर यांत्रिक मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। तो DC generator is a mechanical recti mechanical converter which convert mechanical energy into electrical energy. DC generator एक तरह का कन्वर्टर है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, नो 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 नो, अब देखिए यहाँ पे लिख दिया मैकेनिकल होना, मैकेनिकल एनर्जी टू इलेक्ट्रिकल, बड़ी मिस्टेक है इसमें। मैकेनिकल को किसमें बदलेगा? इलेक्ट्रिकल में। हिंदी में सही लिखा हुआ है, इंग्लिश में गलत लिखा है। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, यानी मैकेनिकल को इलेक्ट्रिकल में बदलेगा। एक डीसी जनरेटर में आर्मेचर प्रतिक्रिया किसके कारण उत्पन्न होती है? भाई आर्मेचर प्रतिक्रिया उत्पन्न होती है आर्मेचर करंट के कारण। ओके, जब आर्मेचर वाइंडिंग में करंट फ्लो होती तो उसके कारण भी एक फ्लक्स पैदा होता है जो मुख्य फ्लक्स को प्रभावित करता है, और इसी प्रक्रिया को आर्मेचर रिएक्शन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 43, भाई जनरेटर के लिए जो और भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, लेकिन मैं बंधा, बंधा हुआ था कि मुझे 60 ही क्वेश्चन के अंदर पूरा इलेक्ट्रिशियन बताना है। क्वेश्चन नंबर 43, यदि चार पोल इंडक्शन मोटर की गति 1800 आरपीएम है तो मोटर जिसकी आवृत्ति किस आवृत्ति पे चल रही होगी? तो भाई आपको पता है एन एन बराबर होता है 120 एफ अपॉन पी, करेक्ट। तो आपसे पूछी जा रही है फ्रिक्वेंसी, स्पीड दे दिया है कितना 1800, 120 रख दीजिए, एफ निकालना है, पोल की संख्या कितनी दे दी है 4, तो भैया चार गुणे तीस, जीरो से जीरो, तो एफ बराबर आ जाएगा 60 हर्ट्ज। एफ बराबर कितनी आ जाएगी 60 हर्ट्ज। भाई बहुत सारे बच्चे जो है आ, मैं काफ़ी देर से देख रहा हूँ, अशोक हैं, प्रियंका हैं, हेमंत जी है, बहुत बढ़िया आप लोगों का फटाफट आंसर करते हैं, बहुत ही तेज अच्छी तैयारी चल रही है और ऐसे ही लगे रहेंगे तो हंड्रेड परसेंट भविष्य में आप लोग किसी ना किसी एग्जाम को ज़रूर क्रैक कर लेंगे। ओके भाई, ओके तो भाई स्टूडेंट्स फोर्टी टू हो गए। नेक्स्ट, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फोर्टी थ्री भी कर लिया और नाउ क्वेश्चन शो करेगा, शो करेगा ज्ञानी, बाकी क्वेश्चन ज्ञानी फोर्टी थ्री क्वेश्चन। चलिए स्टूडेंट्स,
आगे पीडीएफ पड़ी है राहुल वाली चैट में। एक
तो स्टूडेंट्स, तो यहाँ तक आप सभी लोग डिस्कस कर चुके हैं। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन को करते हैं। और हाँ एक भाई ये तो हो गया है क्वेश्चन नंबर 44, देखिए 43 तक हो गया था, क्वेश्चन नंबर 44 कर रहे हैं। चलिए पीएमएमसी का पूरा नाम क्या है भाई? PMMC, PMMC permanent magnetic moving coil, permanent magnetic moving coil. Electronics के क्वेश्चन भी आ रहे हैं भाई, इलेक्ट्रॉनिक्स के भी आ रहे हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक्स के क्वेश्चन जा नहीं रहे हैं। पीएमएमसी का पूरा रूम, पूरा नाम क्या है भाई? ये इलेक्ट्रॉनिक्स का ही क्वेश्चन है इलेक्ट्रिशियन वाले बच्चों के लिए। तो इसका नाम है परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल। और पीएमएमसी क्या मापती है? पीएमएमसी मापती है डीसी वोल्टेज या डीसी करंट को। पीएमएमसी एक बहुत ही हाईली एक्यूरेट इंस्ट्रूमेंट है जो डीसी करंट या डीसी वोल्टेज को मापती है। निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण किसी इंडक्शन मोटर में स्लिप को दर्शाता है? भाई स्लिप निकालने का फॉर्मूला आप जानते हैं, स्लिप बराबर होता है N S minus N R upon N S. ये होता है स्लिप निकालने का formula, N S minus N R upon N S, यानी कि डी, 45 का डी। इंडक्शन मोटर में रोटर की धारा की आवृत्ति, भाई ये बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि भाई किसी रोटर धारा की आवृत्ति क्या है। तो आप जानते हैं इंडक्शन मोटर में जो रोटर की धारा की आवृत्ति होती है वो होती है एस एफ, सप्लाई फ्रिक्वेंसी के। एफ क्या है? एफ है हमारी सप्लाई फ्रिक्वेंसी और एस क्या है? एस है आवृत्ति। तो ये घटती बढ़ती रहती है, एफ वन बराबर S F. Okay, 47 wave winding में, वेव वाइंडिंग में होता है भाई, वेव वाइंडिंग में क्या होता है? ए बराबर टू होता है। पैरेलल पथों की संख्या क्या होती है? दो के बराबर होती है। क्वेश्चन नंबर बच्चों आप लोग प्लीज फिर से नहीं लिख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर जरूर लिखिए भाई। नाउ दो वाट मीटर तकनीक के अनुसार कुल शक्ति होती है, तो आप जानते हैं दो वाट मीटर मेथड के द्वारा हम थ्री फेज पावर को, दो वाट मीटर मेथड के द्वारा हम थ्री फेज पावर को मेजर कर सकते हैं। तो टोटल पावर किसके बराबर होती है? टोटल पावर बराबर होती है W one plus W two के।
भूमि के प्रतिरोध को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, ये आंसर है मेगर। मेगर के द्वारा हम कैलकुलेट करते हैं। किसी फ्यूज का कार्य क्या है? भाई किसी फ्यूज का मेन कार्य क्या है? किसी फ्यूज के द्वारा हम, किसी भी फ्यूज के द्वारा हम अधिक विद्युत धारा से सुरक्षा प्राप्त करते हैं। हम हमेशा फ्यूज का इस्तेमाल क्यों करते हैं? हम हमेशा फ्यूज का इस्तेमाल करते हैं कि किसी भी जगह अगर करंट फ्लो हो रही है, बहुत ज़्यादा हाई करंट फ्लो होगी तो हाई करंट फ्लो होती ही फ्यूज का जो एलिमेंट है वो एलिमेंट पिघल जाए, फिलामेंट है वो फिलामेंट पिघल जाएगा, वो फिलामेंट के पिघलते ही फ्यूज क्या कर देगा, प्रोटेक्शन दे देगा। अधिक वोल्टेज से नहीं, अधिक धारा से सुरक्षा देता है। इसीलिए फ्यूज जब आप खरीदने जाएंगे तो फ्यूज की रेटिंग होती है एम्पियर में, सर तिरसठ एम्पियर का फ्यूज दे दीजिए, सोलह एम्पियर का फ्यूज दे दीजिए, सौ एम्पियर का फ्यूज दे दीजिए, तो फ्यूज की रेटिंग होती है करंट एम्पियर में। मोह रिले किसके लिए प्रयुक्त की जाती है? तो भाई मोह रिले यूज की जाती है ट्रांसमिशन लाइन में। मोह रिले कहाँ यूज करते हैं? ट्रांसमिशन लाइन में। भूलिएगा नहीं, तीन तरह की रिले होती है, इंपिडेंस रिले, रिएक्टेंस रिले और मोह रिले। और इन तीनों रिलों को हम डिस्टेंस रिले कहते हैं। डिस्टेंस रिले याद रखिएगा, डिस्टेंस रिले। डिस्टेंस रिले के अंदर तीन रिले आती हैं। डिस्टेंस रिले पूछा जाता है डिस्टेंस रिले किसको प्रोटेक्ट करती है, तो डिस्टेंस रिले का यूज होता है ट्रांसमिशन लाइन को प्रोटेक्शन देने में। और इनमें तीन रिले होती है, मोह रिले, एक होती है इंपिडेंस रिले और तीसरी है रिएक्टेंस रिले। उन तीनों रिलों के द्वारा हम ट्रांसमिशन लाइन को प्रोटेक्ट करते हैं। बुकॉज रिले का उपयोग कहाँ होता है? भाई बुकॉज रिले का उपयोग होता है ट्रांसफार्मर की सुरक्षा को प्रदान करने के लिए। ट्रांसफार्मर को प्रोटेक्ट करने के लिए हम बुकॉज रिले का इस्तेमाल करते हैं। बुकॉज रिले एक अलार्म को बजाती है और ये एक तरह की गैस एक्चुएटेड रिले होती है, करेक्ट। तो जैसे ही बुकॉज रिले ट्रांसफार्मर के अंदर कोई भी इंटरनल फॉल्ट होगा तो बुकॉज रिले उसको सेंस कर लेती है और अलार्म को बजा देती है। चलिए भाई, डेसिमल संख्या का आ, संख्या 78 का बाइनरी समकक्ष होगा, जल्दी से आंसर कर दीजिए भाई। डेसिमल का इसका समकक्ष क्या होगा 78 का? भाई ये आंसर जिसने किया तो मैं मान लूंगा हाँ भाई वो तैयारी कर रहा है। जल्दी से आंसर करिए। 78 का भाई आंसर बता दीजिए, 78 का आंसर।
53 का, 53 का बी, 53 का सी, 53 का ए, सी, तिरपन का सी। अरे भाई सी आंसर आ रहा है भाई, सी आंसर आ रहा है सभी का। 78 का डी आ गया, सी आ गया। चलिए देख लेते हैं, देखते हैं भाई 78 का आंसर। 78 2 से डिवाइड, तीन बार में जाएगा, एक बार में जाएगा, उनतालीस, जीरो, दो बार में जाएगा, नौ, एक, एक, एक। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा one double zero triple one zero. तो आंसर है one double zero triple one zero. तो भाई आंसर इसका क्या है? आंसर क्या है? ए। आंसर क्या है? ए। अरे भाई इसको तो करना ही नहीं था ऐसे, इसको ऐसे कौन सॉल्व करता है? इसको कौन सॉल्व करता है? ये कौन सी संख्या है भाई? 78। 78 क्या है? इवन है या ऑड है? इतना बताइए, कमेंट में बताइए, जल्दी से कमेंट में सुनना चाहता हूं। 78 इवन है या ऑड है, बस इतना बता दीजिए। 78 इवन है या ऑड है, कमेंट करके बताइए। सम संख्या है या विषम संख्या है? कमेंट चाहिए मुझे, कमेंट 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 चाहिए, कमेंट चाहिए। 78 क्या है? इवन है ना? इवन है तो इवन है तो इसका आंसर भी तो इवन होगा। ये ऑड है, ये ऑड है, ये ऑड है, ये इवन है। भाई इवन है तो इवन का आंसर भी तो इवन होगा, ऑड कैसे हो सकता है? इवन का आंसर इवन, कौन सॉल्व करेगा इसे एग्जाम में? बहुत सारे बच्चे सॉल्व करेंगे, और जो बहुत सारे बच्चे सॉल्व करेंगे, लेकिन जो होशियार होंगे, जो थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे, जिनको ये मैं बाइनरी पढ़ाते समय ये हमेशा पढ़ाता हूं कि भाई ये ऐसे नहीं ऐसे सॉल्व करिए, समझ रहे हैं? कैसे पता ऑड है? अरे भाई कैसे पता ऑड है? देखिए जिस संख्या के पीछे जो जीरो से जो दो से भाग हो जाते हैं उनको इवन कहते हैं, जो दो से भाग नहीं होते उनको ऑड कहते हैं, करेक्ट? तो ये क्या है? आठ है ना, दो से विभाजित हो जाएगा तो इवन है, तो इसका आंसर भी इवन होगा। कुछ बच्चे सोच रहे हैं सर पता नहीं ये होगा कि नहीं होगा, तो चलिए उनके लिए क्वेश्चन कर लेते हैं बाइनरी का ही। चलिए बाइनरी का एक क्वेश्चन, कोई नंबर बोलिए भाई, बाइनरी का कोई नंबर बताइए, बाइनरी का कोई नंबर बोलिए, बाइनरी का दो डिजिट का कोई नंबर बोलिए, सॉरी डेसिमल का कोई दो डिजिट का नंबर बोलिए, उसका बाइनरी निकालते हैं और फिर देखते हैं इवन आएगा कि नहीं आएगा, कि ऑड आएगा कि नहीं आएगा। चौवन बोल दिया भाई, चौवन बोल दिया। अब किसी लड़के ने चौवन बोला, सर चौवन का बता दीजिए, ठीक है, तेईस का बता दीजिए, चार सौ निन्यानवे का बता दीजिए। चलिए चौवन का निकालते हैं भाई, फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर, तो फिफ्टी फोर का क्या होगा? वैसे अगर लिखना हो कि फिफ्टी फोर का क्या होगा तो देख लेते हैं। चलिए फिफ्टी फोर को डिवाइड करिए टू से, कितनी बार में जाएगा? दो, एक, सात, आंसर आएगा जीरो। फिर दो से डिवाइड करेंगे, कितनी बार में जाएगा? तेरह, आंसर आएगा जीरो। फिर दो से डिवाइड करेंगे छः, यहाँ पे एक, दो से डिवाइड करेंगे तीन, जीरो, दो से डिवाइड करेंगे एक, एक। तो देखो भाई नीचे से ऊपर कर लो, आंसर क्या आ जाएगा? आंसर आ जाएगा one one zero one zero zero, correct? One one zero और जीरो जीरो। समझ रहे हैं नहीं समझ रहे? तो यहां देखो ये इवन है ना, ये इवन है तो इसका आंसर भी इवन होगा। ये अगर इवन है तो इसका आंसर भी इवन होगा, ये तो हमेशा होता ही है, ठीक है। तो अब कभी हम ये नहीं कर देंगे, अगर मान लीजिए मैंने बोला थर्टी, सपोज मैंने बोल दिया सपोज फोर्टी का आंसर बता दो, फोर्टी का, तो चालीस का क्या होगा आंसर? चालीस का, चालीस की बाइनरी सॉल्व करेंगे, जीरो है तो पीछे ये इवन नंबर है तो पीछे इवन होना चाहिए, यानी कि जीरो होना चाहिए। अच्छा कुछ गलत कर दिया क्या भाई? दो से डिवाइड किया सत्ताईस, जीरो, दो से डिवाइड किया तेरह, जीरो, दो से डिवाइड किया छः, वन, दो से डिवाइड किया, सही तो है। अच्छा वन सॉल्व करने में गलती हो गई, चलिए फिर से सॉल्व कर लेते हैं, ऐसे कैसे हो जाएगा? Fifty four divide by two, fifty seven, zero, two, तेरह, वन, टू, सिक्स, वन, टू, थ्री, जीरो। हाँ भाई ये तो ओहो, ये हो गया। फोर्टी का निकालना, फोर्टी का तो ये होता है one zero one triple zero. चलिए देखिए, एक आपको शॉर्टकट बताते हैं, एक शॉर्टकट बताते हैं। मुझे अगर निकालना होता है किसी भी बाइनरी नंबर का ना, किसी भी बाइनरी नंबर का, देखिए मैं कैसे निकालता हूँ। कोई दो डिजिट का बाइनरी नंबर बताइए, दो डिजिट का, दो डिजिट का डेसिमल नंबर बताइए, उसका बाइनरी निकाल के दिखाता हूँ मैं कैसे निकालता हूँ। दो डिजिट का कोई भी डेसिमल नंबर बताइए, उसका बाइनरी नंबर लिखते हैं। दो डिजिट का, दो डिजिट का कोई भी डेसिमल नंबर बताइए, उसका देखते हैं बाइनरी नंबर क्या होगा। दो डिजिट का डेसिमल नंबर 78, किसी ने बोला सर 78 का लिख दिए, तो देखिए 78 का लिखते हैं, 78, 78 का भैया लिखना है, 78 का, तो 78 का ये होता है one zero zero one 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 zero, ये होगा 78 का, 78 का। 59, किसी बच्चे 59 का लिखना है भाई, 59 का ये होता है, 59 सॉरी, ये हो गया 59 का। 39 का, 39 का भी लिख लेते हैं। 99 का कुछ बच्चे कह रहे हैं सर 99 का बता दीजिए, तो 99 का लिख लो भैया, ये होता है, ये होता है 99 का, 99 का ये हो जाएगा। ओके चलिए चेक कर लेते हैं, काफ़ी सारे बच्चे कह रहे हैं सर चेक तो कराइए, चलिए चेक कराते हैं। 78 का निकालते हैं, दो से डिवाइड करिए, 3 1 9 0, 2 से डिवाइड करिए 1 9 1, 2 से डिवाइड करिए 9 1 4 1, 2 से डिवाइड करिए 2, तो भाई चेक कर लो, यहाँ से यहाँ तक चलो, तो आएगा 1 0 0 1 1 1 0। मैंने क्या लिखा, 1 0 0 1 1 1 0, सही तो है। 59 का, 59 का भाई कुछ बोल रहे हैं सर 59 का ये नहीं ये होगा। ओके 59 का, 59 का निकाल लेते हैं भाई, 59 का निकालिए, दो से डिवाइड किया, दो बार में 29, 1 आएगा, 2 से डिवाइड करेंगे 14 बार में 1 आएगा, 2 से डिवाइड करेंगे 7 बार में 0 आएगा, ओके, तो भाई चेक कर लीजिए। अब देखिए कहना मैं क्या चाह रहा हूं, अब देखिए होता क्या है, प्रॉब्लम जानते हैं क्या होती है, जब आप ऐसे इतनी लंबी कैलकुलेशन करते हैं तो अच्छे से अच्छे लोगों की गलती हो जाती है, कभी ये गलत कर देंगे कभी वो गलत कर देंगे। तो ऐसे केस में सही कैसे होगा, समझ समस्या ये है भाई, ऐसे केस में हम सही कैसे करेंगे। तो ऐसे केस में सही करने का बहुत ही बढ़िया एक शॉर्टकट है। शॉर्टकट क्या है देखिए, ऐसे केस में शॉर्टकट क्या करना है, शॉर्टकट हमको ये लगाना है भाई कि हम ये सब कुछ नहीं करेंगे, एग्जाम में ये सब नहीं करेंगे। तो एग्जाम में करेंगे क्या, एग्जाम में आपको ये करना है, आप देखो ये पीछे क्या है, इवन है, तो लास्ट डिजिट इवन होगी। यहाँ क्या है, ऑड है, तो लास्ट डिजिट ऑड होगी, ऑड है तो ये लास्ट डिजिट ऑड होगी। इससे काफी हद तक आपका आंसर सही हो जाता है। और ज्यादा जल्दी करना है तो और ज्यादा जल्दी करने के लिए ये तरीका अपनाइए। देखिए कोई भी नंबर लीजिए, एक कोई भी एक डेसिमल नंबर बोलिए, कोई भी एक डेसिमल नंबर बोलिए, देखिए उसको कैसे मैं तोड़ के जल्दी से आपको लिख के दिखा दूंगा। कोई भी एक डेसिमल नंबर बोलिए, कोई भी एक डेसिमल नंबर का आंसर वो करिए तो उसको देखते हैं कितनी जल्दी वो क्विकली मैं उसको सॉल्व कर सकता हूँ। जैसे किसी ने बोला सर 89 का कर दीजिए, चलिए 89 का ही कर लेते हैं। 89 को क्या हम ऐसे लिख सकते हैं, ग्यारह गुणे आठ प्लस वन लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं क्या, लिख सकता हूं मैं, क्या लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। तो 11 का क्या होता है, देखो 11 का ये होता है वन जीरो वन वन, ठीक है, प्लस वन करना है, तीन स्पेस छोड़ना है, जीरो जीरो और वन, चेक कर लीजिए आंसर यही होगा। ओके, ये हो गया 11 का आपका। ओके, तो इस तरीके से हम लोग जल्दी जल्दी सॉल्व कर सकते हैं। ब्रेक करिए, देखिए जैसे प्लस वन किया, आठ से डिवाइड करिए, प्लस वन कर दीजिए, तो लास्ट में वन आ रहा है, तो देखो ये जीरो वन कर लो, लास्ट की दो बिट वन को रिप्रेजेंट करेगी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन को करते हैं। बाइनरी अंकीय प्रणाली में कितने अंक होते हैं? तो बाइनरी अंकीय प्रणाली में दो अंक होते हैं, टू, दो अंक होते हैं, करेक्ट।
अच्छा काफी बच्चे कह रहे हैं सर कैसे कर रहे हैं। अच्छा चलिए और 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 कर लेते हैं। चलिए और बाइनरी नंबर बताइए, और बाइनरी नंबर बताइए, दो दो डेसिमल नंबर का और बाइनरी नंबर डेसिमल नंबर बोलिए, मैं उसको करके दिखाता हूँ। किसी दो डेसिमल नंबर, कोई भी दो डेसिमल नंबर का, दो नंबर का डेसिमल नंबर बोलिए, उसका बाइनरी लिख के दिखाते हैं बहुत ही क्विकली, फिर आप घर पे चेक करिएगा। जल्दी जल्दी लिख लेते हैं। कोई भी दो डेसिमल, सिक्सटी सेवन, सिक्सटी सेवन ये होता है, thirty two, thirty two, seventy seven, seventy seven का हो गया। अब चेक करिएगा, उसके बाद देखिएगा सही है या नहीं। और कोई इलेवन का, इलेवन का ये होता है वन जीरो वन वन, ठीक है। अगर आप देखोगे देखो ये इवन है तो ये पीछे जीरो होगा, इवन ही होगा। ये ऑड है तो पीछे देखो ऑड आ गया, ये वन है तो पीछे भी ऑड आ गया। सिक्सटी सेवन ऑड है, यहाँ पर भी ऑड आ गया। और कोई डेसिमल नंबर का निकालना है, और कोई नंबर, ठीक है, और कोई नंबर बताइए, और जल्दी फास्ट करके दिखा सकते हैं, दो तीन कैसे भी कर सकते हैं, ठीक है। बड़ा नंबर ले लीजिए, एट्टी फाइव, नाइन्टी टू, कुछ भी ले सकते हैं, आप प्रैक्टिस करोगे तो हो जाएगा। वही तो लिखा हुआ है, seventy five, seventy five, seventy five, seventy five, okay, seventy eight, ये हो गया सेवेंटी एट का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट भाई, इसके लॉजिक पे लेकर किसी दिन प्रॉपर क्लास ले लेंगे, क्योंकि इतनी जल्दी आप भाई सिक्सटी सेवन का यही तो लिखा है मैंने, वन एक दो तीन चार पाँच जीरो है, आपके में कितने जीरो आ रहे हैं, one two three four five, double one नहीं होगा, सिक्सटी सेवन में डबल वन नहीं हो सकता। राहुल जी आपने गलत सॉल्व किया है, ओके।
इनका
एक मिनट एक मिनट, क्या करना बस just one minute two minutes. Now next 54 का हो जाएगा, नेक्स्ट 55 का करिए। चलिए भाई, केबल के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में वोल्टेज का तनाव अधिकतम होता है? तो केबल में अधिकतम तनाव होता है चालक के पृष्ठ पर। मैक्सिमम कहाँ होता है? कंडक्टर की सरफेस, सॉरी कंडक्टर के सरफेस पे, पृष्ठ नहीं बोलेंगे। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा तर्क गेट श्रेणी परिपथ का अकीय तुल्य है? Which of the following is the functional equivalent of logic gate power series circuit? निम्न में से कौन सा गेट विद्युतीय श्रेणी, यानी कि इनमें से कौन सा गेट बिल्कुल सिमिलर है सीरीज कनेक्शन के, तो इसका आंसर होगा एंड गेट। एंड गेट कुछ ऐसा बनता है, देखिए एंड गेट, करेक्ट। चलिए question number seven, P type अर्धचालक के लिए डोपेंट क्या है? पी टाइप, पी टाइप अगर बनाना है तो पी टाइप के लिए आपको ट्राईवैलेंट लेना होगा, ट्राईवैलेंट, और ट्राईवैलेंट होता है boron, aluminium, gallium, indium. Boron, aluminium, gallium, indium. तो आंसर क्या है इसमें से? बोरॉन। बोरॉन को टिक कर दीजिए, बोरॉन। जब शुद्ध सेमीकंडक्टर में एक त्रिसंयोजक अशुद्धता जोड़ी जाती है तो यह बन जाता है। जब भी इंट्रिंसिक में हम ट्राइवेलेंट जोड़ते हैं तो ये बनता है पी टाइप। क्या बनता है? P type. और अगर हम जोड़ते हैं पेंटावेलेंट तो बन जाता है N type. Clear? Germanium diode की क्षीणता परत पर वोल्टता होती है। अरे भाई ये तो बड़ा सिंपल है। जर्मेनियम के लिए होता है 0.3 और सिलिकॉन के लिए क्या होता है? सिलिकॉन के लिए होता है 0.7 वोल्ट, करेक्ट। 60 सेमीकंडक्टर डायोड में कितनी संधियाँ होती हैं? डायोड में यानी कि पीएन जंक्शन डायोड, पी होता है, एन होता है, और पीएन जंक्शन सिर्फ एक होता है, करेक्ट। अगर आपसे पूछ लेता बीजेटी तो बीजेटी में बाबू तीन होता है, करेक्ट। और अगर पूछ लेता एससीआर, बीजेटी में सॉरी दो होता है बाइपोलर जंक्शन, और एससीआर में अगर पूछता तो एससीआर में होता है तीन, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ओके, तो स्टूडेंट्स आज की क्लास की अगर हम बात करें तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे, या टॉपिक्स की बात करें तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जिनको मैंने आज डिस्कस किया, ठीक है। बाकी क्लासेस में लगातार क्लासेस चलती रहती हैं। जिन बच्चों ने ऑलरेडी MD Classes के पोर्टल को सब्सक्राइब कर रखा है वो सब्सक्राइब कर ले, और काफ़ी बच्चों से मेरी ये गुजारिश रहेगी वो प्लीज़ शेयर करें। साथ ही जो इलेक्ट्रीशियन की रेगुलर क्लासेस रहती हैं वो ऑलरेडी ऐप पर आपको मिल जाएंगी, उनका अलग अलग पैकेज है। एएलपी का इस समय फुल फाउंडेशन कोर्स भी चल रहा है, अगर आप वो लेना चाहें वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही अगर हम बात करें बार्क के काफ़ी बच्चे बच्चों ने ज्वाइन कर रखा है तो उनके लिए एटॉमिक बैच आया हुआ है, ठीक है, वो भी आप देख सकते हैं। तो लगातार देखिए अपनी तैयारी को हमेशा करते रहिए। काफ़ी बच्चे क्या है ना, तैयारी तब करने जाते हैं जब एग्ज़ाम आता है। युद्ध के समय तलवार नहीं निकाली जाती, तलवार को हमेशा तेज करके रखा जाता है कि जैसे ही कोई भी सामने आया बस धड़ से उसको अलग करिए, ठीक है। तो भाई आपसे बस मैं इतना ही कहूँगा, अपनी क्लासेस को लगातार, तैयारी को लगातार रखिए, क्लासेस जब भी हो उसको अपडेट रखिए। जो जिन बच्चों ने भी किसी पर्टिकुलर कोर्स को ले रखा है उनके लिए बहुत अच्छी बात है, और जो बच्चे पहली बार देख रहे हैं तो उनके लिए मैं बता देता हूँ कि आप MD Classes के ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। जिस भी पर्टिकुलर कोर्स को आप लेना चाहते हैं आप ले भी सकते हैं। साथ ही रेगुलर क्लासेस हमारी यूट्यूब पर कभी-कभी होती ही रहती है, ठीक है। तो आज की क्लास को हम यहीं पर करते हैं close. Thank you so much and good night.